Omshanti. प्यारे बाबा ने कहा, मीठे बच्चे, मीठे बच्चे, किसने कहा? हमारे प्यारे बाबा ने कहा, मीठे बच्चे, तुम ब्राह्मण ही गाडली स्टूडेंट हो। तुम्हें बाप ने क्या बतलाया? तुम्हें बाप ने रचता और रचना का ज्ञान देकर मास्टर जानी जाननहार बनाया। देखो, तुम्हें बाप ने रचता और रचना का ज्ञान देकर मास्टर जानी जाननहार बनाया है। अभी तुम सब, अभी तुम सब कुछ जान जाते हैं, जान जाते हो। क्या हुआ, क्या हो रहा, क्या होने वाला, तुम बच्चे सब जान जाते हो। इसलिए तो हर एक बाबा का बच्चा अपने अंतिम अंतिम पुरुषार्थ स्थिति में सब तत्पर है। सब Madhuban में सबका मिलन होता, बहुत बहुत खुशी हो रही है। इसलिए बाबा ने कहा, दूसरों को समझाने की फलक किन बच्चों में रहेगी? दूसरों को समझाने, दूसरों की सेवा के लिए किन बच्चों को एक फलक, सहज, सरल, स्वाभाविक फलक किन बच्चों को रहेगी? नहीं, और कौन से बच्चे होंगे, कैसे बच्चे होंगे? तो देखो, जरूर है अपने में ध्यान गया होगा कि मेरे में कौन सी फलक है। समय के अनुसार अपने में सब आता जाता, स्वाभाविक मन अपने में जाता। इसलिए दूसरों को समझाने की फलक किन बच्चों में रहेगी? अच्छा, बाबा कहते बच्चे उत्तर, जिनके पास <laughs> ज्ञान की पूंजी है, वो फलक से रह नहीं सकते देने के बिना। जिनके पास ज्ञान की पूंजी है, जो स्वयं हर बात को समझकर धारण करते हैं, हर बात को समझकर धारण करते हैं, वही दूसरों को फलक से समझा सकते हैं। चल रहा है ना, देखो ऐसे ही अभी टाइम। तुम्हें फलक से, तुम्हें फलक से सबको बाप का परिचय दे, उनसे वर्षा लेने की विधि बतानी है। तुम्हें फलक से सबको बाप का परिचय दे, उनसे वर्षा लेने की विधि बतलानी है। अच्छा जी, आज गीत है, तकदीर जगा कर आई हूँ, मैं एक नई दुनिया बसा कर लाई हूँ। Omshanti. वास्तव में ये गीत गाने की जरूरत नहीं है, परंतु परंतु फिर गीत गाने की जरूरत नहीं है, परंतु परंतु बहलाने के लिए ये आवाज करना पड़ता है, क्योंकि बहुत समय से बच्चे थके, सुस्त, उदास, इसलिए बहलाने के लिए ये आवाज करना पड़ता है। वास्तव में आत्मा को आवाज करने की दरकार नहीं है। देखो हम सब अनुभव कर रहे हैं ना, आवाज करने की दरकार जरूरत नहीं है, स्वाभाविक ही बाबा करा रहे हैं, समय करा रहा है। आवाज करने की दरकार नहीं, आत्मा तो आवाज से परे निर्वाण धाम में जाना चाहती है। बहुत बाजे गाजे तालियां आज सुनकर आत्मा थकी हुई है।
इसलिए अब बाप को याद करती है। दुनिया में भी, समाज में भी, गांव शहर में भी ज्यादा करके लोग Omshanti ब्रह्मा कुमारियों का सुनना आजकल चाहते हैं कि वहाँ जो सुनाया जाता राइट है, ठीक है, हम इतना कर नहीं सकते, लेकिन उन्होंने है सब राइट। इसलिए तालियों से, बाजे गाजे से सभी थके हुए हैं। अब बाप को याद करती है, हे भगवान मुझे ले जाओ। बच्चे जानते हैं ये बाप हमको समझा रहे हैं। देखो, जैसे घर में बाप और दादा दोनों कहते हैं ना, क्या बच्चे बच्चे, कोई पोतरा पोतरी तो नहीं बोलेंगे ना, बच्चे बच्चे कहते हैं। दादा ऐसे नहीं कहेंगे क्या कि पोतरे इधर आओ उधर जाओ, ऐसे तो नहीं कहेंगे ना। पोतरे इधर आओ, दोनों ही कहेंगे बच्चे इधर आओ। देख, भाग्यशाली है हम लोग, बाप दादा दोनों निराकार साकार, जो अव्यक्त रूप में हमारे साथ है। साकार बाबा पालना देकर, जन्म देकर किस प्रकार से अव्यक्त हो गए हमें बनाने के लिए। इसलिए दोनों ही कहेंगे बच्चे इधर आओ। यहाँ तो बाप और दादा साकार और निराकार दोनों इकट्ठे हैं। वास्तव में सभी मनुष्य मात्र का ये बाप और दादा है। तो जरूर परमपिता परमात्मा को सृष्टि रचने आना पड़ेगा ना। तुम्हारा नाम बहुत अच्छा रखा हुआ है क्या? तुम्हारा नाम बहुत अच्छा रखा हुआ है क्या? ब्रह्मा कुमार ब्रह्मा कुमारियां।
आबू में भी, आबू में भी अदर देवी और कुमारी कन्या का मंदिर है। तो एक कन्या तो नहीं होगी ना, जरूर बहुत होंगे। दोनों का अलग अलग मंदिर है। अधर कुमारी किसको कहा जाता है, कुमारी कन्या किसको कहा जाता है, ये अब तुम बच्चे जानते हो। ये है शिव शक्तियां। अंदर बहुत बड़ा मंदिर बना हुआ है, बहुत कोठरियां हैं। तो मंदिर भी साक्षी देता है कि कुमारियां और अदर कुमारियां बहुत हैं। चित्र जो बनाते हैं वह भी तो यादगार है ना, जो होकर गए हैं। जैसे देवी देवताओं के चित्र हैं, जरूर होकर गए हैं। वह विश्व के मालिक थे, अब नहीं है, अब बन रहे हैं, इसलिए उनकी कोठरियां यादगार बनी हुई है। नहीं, मंदिर में जाना करना, अपनी अपनी कोठरी हम लोग नंबर लगा करके आते थे शुरू में जब जाते थे, किसकी शक्ल किससे मिलती है, किस कोठरी से मिलती है, मिला के आते थे। फिर बाबा शाम को पूछते थे, हाँ आज किस किस ने देखा, कौन कौन गए, तो बतलाते थे बाबा मेरी ये कोठरी का नंबर, मेरा ये नंबर। प्यारे बाबा के साथ बिताए दिन सदा याद है। विश्व के मालिक थे, अब नहीं है। विश्व के रचता ने ही भारत को विश्व का मालिक बनाया। कैसे? सो अब प्रैक्टिकल बन रहे हैं। अभी तो कलयुग है, सतयुग है, एक आद सनातन देवी देवता धर्म। कलयुग में अनेक धर्म और अनेक प्रजा का राज है। तुम बच्चे जब सुनते हो तो समझते हो, बाबा यथार्थ रीति ठीक समझाती है। अब तो दुनिया संसार बोलता है सब ठीक है।
सब इनका Omshanti का ब्रह्मा कुमारियों का कहना ठीक है, क्या करें, हम कर नहीं सकते, मजबूर होते हैं। इसलिए अंतिम अंतिम प्यारे बाबा के महावाक्य कहे हुए बच्चे, सबका सिर झुकेगा, लाज समय इनको झुकाएगा, समय इनका टीचर बनेगा। सो साकार बाबा सदा याद आती है। इसलिए बाबा यथार्थ रीति ठीक समझाते हैं, परंतु कोई कारणवश हमको धारणा नहीं होती है। मानना शुरू कर दिया, मानते हैं बाबा के बच्चे तो मान ही रहे हैं, तब तो इतनी उन्नति प्रगति में मेहनत कर रहे लगे हुए हैं ही हैं। कारणवश हमको धारणा नहीं होती है, इसलिए औरों को भी धारणा नहीं करा सकते। कोई ना कोई विघ्न है। हम देखो सच्चे दिल पर बाबा मदद करता है, राजी रहता है। इसलिए कहते कोई ना कोई विघ्न है, हम डल स्टूडेंट हैं। देख, हम डल स्टूडेंट हैं, अपने को जैसा है वैसा मानना भी बहुत बड़ा समझदारी है। बाकी बाप तो बहुत अच्छी रीति समझाते हैं। अनेक मनुष्य अनेक धर्म हैं। पांच हजार वर्ष पहले भारत स्वर्ग था, बहुत थोड़े मनुष्य थे, सिर्फ सूर्यवंशी और चंद्रवंशी। वे आत्माएं परम धाम से आई थी अपना पाठ बजाने। बाकी सभी धर्मों की आत्माएं निर्वाण धाम में थी। अभी अनेक धर्म हैं, बाकी देवी देवता धर्म प्राय लोप है। तो जरूर फिर सतयुग बनेगा। परमपिता परमात्मा को ही आकर स्वर्ग रचना पड़ेगा। भक्त जो भगवान को याद करते हैं तो उन्हों भक्ति का फल देने के लिए भी तो यहाँ आना पड़ेगा ना। बाकी सबको वापस मुक्ति धाम में ले जाना होता है, और तो कोई वापस ले जा नहीं सकते हैं। अगर एक भी गुरु गति सदगति का रास्ता जानता होता तो उनके पिछाड़ी लाखों शिष्य भी जाते। उन यात्राओं में तो जाकर फिर लौट आते हैं, परंतु मुक्ति धाम से फिर वापस आए ही क्यों? एक को रास्ता मिले तो सबको ले जाएं। अब एक बाप आया है तो तुम सबको रास्ता मिलता है। सभी को दुख की दुनिया से छुड़ाते हैं। देखो खुशी होती है ना अंदर, सबको दुख की दुनिया से क्या कर रहे हैं बाबा के बच्चे? छुड़ाते हैं। इसलिए उनको लिबरेटर कहते हैं। उस निराकार को आने लिए अब फिर क्या चाहिए? शरीर चाहिए। तो नई दुनिया को रचने के लिए प्रजापिता भी चाहिए। रचना यहाँ रचनी है, तो ब्रह्मा भी यहाँ का मनुष्य चाहिए। सूक्ष्म वतन से उतर नीचे तो नहीं आएंगे ना। कहते भी हैं अभी है क्या ब्रह्मा की रात, तो ब्रह्मा मुख वंशावली की भी क्या हो गई? रात हो गई। अब अंत में बाप आए हैं क्या करने? दिन करने के लिए। ब्रह्मा की रात पूरी होती है तो बीके की रात भी क्या है? पूरी होती है। इसलिए बाबा कहते बच्चे सदा खुश रहो, सदा सुखी रहो, तुम्हारी रात लगभग पूरी हो गई है। रात भी पूरी होती है। प्रजापिता ब्रह्मा तो ठीक है, वास्तव में सभी मनुष्य आत्माओं का बाप परमात्मा को कहा जाता है। सभी उनको गॉड फादर, परम पिता परमात्मा कहते हैं। सेंसिबल मनुष्य जब गॉड फादर कहते हैं तो कोई मनुष्य को याद नहीं करने करते। कोई तो कहते वह ज्योति स्वरूप है, ब्रह्म ब्रह्म है। ब्रह्मा विष्णु शंकर को तो ब्रह्म नहीं कहेंगे। तो पहले पहले परिचय देना है अपना कि बीके है। ब्रह्मा को भी परम पिता परमात्मा रचते हैं। फिर ब्रह्मा मुख से क्या करते हैं? ब्राह्मणों को रचते हैं। प्रजापिता है तो जरूर उसकी संतान भी तो होगी ना। इस रीति सिजरा बढ़ता जाता है। देख खुशी होती है ना, सिजरा बढ़ता जाता है, बढ़ता ही रहना है, बढ़ना ही है। ब्राह्मणों का वर्ण बदल सतयुगी देवता बनते हैं, क्योंकि बाप बैठ ब्राह्मणों को राजयोग सिखलाते हैं। देख भगवान बैठ राजयोग हमको सिखला रहे और हम सीख रहे हैं, उनकी आज्ञा का पालन करते हैं। बाप कहते तुम मेरे द्वारा मुझे और मेरी रचना को जानने से सब कुछ जान जाते हो, बाकी कुछ जानने के लिए नहीं रहता है। इतना बड़ा इम्तिहान पास कर लेते हो, इतना बड़ा इम्तिहान कौन? बच्चे सब पास कर लेते हो, अर्थात मास्टर जानी जानन हार बन गए, है ना। सब बाबा की सेवा में तत्पर है, है ना। अनुभव होता आजकल, शुरू से होता तो भी अभी तो ऐसे सबका सिर झुका हुआ है। इसलिए किसने झुकाया? प्यारे बाबा ने सिखाया, जो बतलाया वही सबको सुनाया और दिया। इसलिए प्यारे बाबा तेरा शुक्रिया। इसलिए कभी भी आपस में अपने को अहंकार नहीं आता। बहुत लोग अच्छे अच्छे बोलते हैं कि इतनी आप लोग बड़ी सेवा, विश्व की सेवा इतनी कर रहे हैं, लेकिन आप लोगों में अहम अभिमान जो है वो नहीं आता। क्यों? पैरों को हाथ नहीं लगाने देते ये। तो इसलिए भाई जी हमारा ये जो दिया है आपको ज्ञान, ये भगवान ने हमें दिया है, ये उसने धन दिया जो हम आपको दे रहे हैं। इसलिए हम अमानत में खयानत नहीं डालते हैं। तो देखो खुशी होती है ना। इसलिए प्रजापिता द्वारा ब्राह्मण रचते हैं। रुद्र ज्ञान यज्ञ भी ब्रह्मा ही रचते हैं। कृष्ण ज्ञान यज्ञ तो नहीं कहते हैं ना। तो पहले पहले समझाना है कि हमको पढ़ाने वाला स्वयं परमपिता परमात्मा है, जो ही ज्ञान सागर है, वही हमारा कौन है? ज्ञान सागर जो ज्ञान देते हैं वही हमारा और क्या है? वही हमारा बाप, वही हमारा टीचर, वही हमारा सतगुरु है। फिर उनमें कोई उल्टा सुल्टा प्रश्न उठाने की दरकार ही नहीं। इतने ढेर बीके हैं, कोई एक दो तो नहीं है। इतने ब्रह्मा कुमार कुमारियां सारे संसार में सेवा पर हैं। इसलिए पहले पहले पढ़ाना ही है क्या? अल्फ। <laughs> अल्फ बिगर मनुष्य कुछ भी जान नहीं सकते।